त्यौहार का मौसम तो शुरू हो गया, अभी दशहरा गया, अब दिवाली आ गई। दिवाली में यही टेंशन होती है कि क्या बनाऊँ, पर कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं करीब छः स्वीट्स की रेसिपी लेके आ रही हूँ जो बहुत जल्दी और बहुत कम मीठे में ये बनकर तैयार हो जाती है। इसमें बहुत कम शुगर है और इसे healthy sweets कह सकते हैं। तो पहली रेसिपी जो है यहाँ पे मैं दूध गर्म कर रही हूँ। उसके लिए दूध गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें गैस को ऑफ़ कर दी हूँ और इसमें मैं विनेगर डाल रही हूँ। तो करीब दो बड़े चम्मच मैं विनेगर इसमें डाल रही हूँ। मुझे यहाँ पे छेना प्रिपेयर करना है तो मैं छेना बना रही हूँ, तो इसलिए एक चम्मच डाल दिया। अब एक चम्मच और डाल रही हूँ और छेना बना लूँगी। मतलब हल्के हाथों से मैं इसे हिला ले रही हूँ ताकि जो पानी और छेना अलग हो जाए। तो यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ता है, मतलब दो चार मिनट इसे वेट कीजिए तो देखिए पानी अलग हो जाता है और छेना अलग हो जाती है। मतलब पानी का कलर जो है वो ग्रीन है, तो इसका मतलब ये छेना जो है प्रिपेयर हो गया है। अब मैं एक बाउल में कॉटन का क्लॉथ रखकर छेना को छान लेती हूँ, तो जिससे कि पानी को अलग कर लेती हूँ और छेना को अलग। तो ये पानी को आप रीयूज़ कर सकते हो, मतलब लाइक आटा गूंदने के लिए इसे आप कर सकते हैं, बहुत हेल्दी होता है। और इसे मैं ठंडे पानी मतलब नॉर्मल पानी से छेना को धो लेती हूँ दो तीन बार, ताकि जो विनेगर का जो खट्टापन है वो निकल जाए। तो अच्छे से इसे मैं रगड़ रगड़ कर धो लूँगी, जिससे कि जो भी विनेगर है का टेस्ट खट्टापन है वो निकल जाए। क्योंकि यहाँ पे मैं स्वीट्स बना रही हूँ ना, अगर थोड़ा भी विनेगर का टेस्ट आएगा ना तो मिठाई जो है एक दिन या दो दिन के बाद ही ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए मैं अच्छे से धो रही हूँ और अच्छे से निचोड़ ले रही हूँ ताकि पानी निकल जाए। और इसे दस मिनट के लिए करीब मैं छोड़ देती हूँ। अब दूसरे बाउल में मैं सॉरी दूसरे कढ़ाई में मैं थोड़ा पानी डालकर वापस से मैं इसमें दूध डाल रही हूँ और गैस को ऑन करके मैं इसकी रबड़ी तैयार करूँगी, मतलब दूध को गाढ़ा करूँगी। तो इसे बीच बीच में मैं चलाते हुए दूध को काफ़ी गाढ़ा कर लेती हूँ और जितने देर में ये दूध गाढ़ा होती है उतनी देर में छेना को टांग कर रखती हूँ, जिसमें कि उसमें जो जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। तो दूध जो है अपना कभी कम फ्लेम कभी लो फ्लेम करके मैं इसे गाढ़ा कर रही हूँ। तो ये देखिए गाढ़ा हो गया ऑलमोस्ट, मेरा जो दूध है वो आधा हो गया है, मतलब रबड़ी के जैसा हो गया है। और अब मैं इस जगह पे जो छेना प्रिपेयर की थी वो मैं एक प्लेट में पहले तो निकाल लेती हूँ और इसे मैं अच्छी तरह मसल कर तोड़ लेती हूँ। मतलब थोड़ा सा कोशिश करूँगी कि छेना जो है थोड़ा मतलब मैं उसे मसल मसल कर स्मूथ कर लेती हूँ। तो यहाँ पे छेना को मैं अच्छे से स्मूथ कर रही हूँ और करीब एक या दो मिनट ही मसल मसल कर इसे कर ले रही हूँ। और रबड़ी जो है ऑलमोस्ट रेडी है। और दूध जो है आप देखिए मैंने आधा लीटर दूध लिया था, अब वो वन फोर्थ है। अब इसी जगह पे जो मसल कर मैं छेना रखी थी वो मैं डाल रही हूँ। अगर आपसे छेना प्रिपेयर नहीं होता तो पनीर को भी आप कस करके इसमें डाल सकते हैं।
और इसे मैं लो मीडियम फ्लेम करते हुए इसे अच्छी तरह चला लेती हूँ, जिससे कि रबड़ी और छेना जो है अच्छी तरह मिक्स हो जाए। अगर आप बिना शुगर वाला खाना चाहते हैं तो इस जगह पे ही आप थोड़ा अलग कर सकते हैं। अभी मैं इसमें जैसे मैं कर रही हूँ इलायची पाउडर भी मैं डालूँगी, तो यहाँ पे मैं अलग कर ली हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा बिना चीनी वाले चाहिए थे। अब इसमें मैं चीनी डाल दी हूँ और अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ करीब तीन चार मिनट के लिए। अभी भी गैस ऑन है, मैं ऑफ़ नहीं की हूँ और इसे अच्छी तरह मिक्स करूँगी क्योंकि चीनी पिघलने के बाद जो है थोड़ा लिक्विड ही हो जाएगा, इसलिए तीन चार मिनट वापस से मुझे कुक करना पड़ेगा जिससे कि छेना, चीनी और रबड़ी जो है अच्छी तरह मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे मैं इलायची पाउडर फिर से डाल रही हूँ, क्रश करके डाल रही हूँ, कूट कर डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट और बहुत अच्छी खुशबू आती है। आप चाहे तो यहाँ पे केसर भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे सिर्फ इलायची डाल रही हूँ। और ये हमारी जो रेडी हो गया और गैस को मैं ऑफ़ कर दे रही हूँ और इसे अच्छी तरह ठंडा होने देंगे, बहुत अच्छे से ठंडा होने दीजिए। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, अगर आपको बहुत जल्दी है ठंड करने के लिए तो अच्छा से फ्रिज में रख दीजिए, बहुत अच्छे से ये सेट हो जाती है। अब मैं यहाँ पे इसके लड्डू प्रिपेयर कर रही हूँ। तो ये जो मिठाई है बहुत टेस्टी होती है और कम शुगर की होती है। एक, एक तरह से कह सकते हैं कि ये थोड़ी लो कैलोरी वाली है। अभी त्यौहार में क्या सिर्फ मीठा मीठा खाना होता है तो इसलिए, और मैं ये गिफ्ट पर्पज़ से बना रही हूँ। मतलब दिवाली में क्या होता है कि बहुत लोगों को गिफ्ट भी देना होता है, तो बस मैं डब्बे बॉक्स तैयार कर रही हूँ। और यहाँ पे मेरे पास कुछ सिल्वर फॉइल थे एडिबल जो है वो बहुत आसानी से किसी भी ऑनलाइन आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो कहीं भी देखिएगा वो मिल जाता है, और मैं वहीं से ली हूँ। और इसके ऊपर मैं जो सिल्वर फॉइल है वो अच्छे से डेकोरेट कर रही हूँ क्योंकि मैं गिफ्ट पर्पज़ से बना रही हूँ ना, तो मुझे थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना था। आप चाहे तो ऊपर से केसर भी डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, ये आपकी चॉइस है, आप किस कैसे बॉक्स को डेकोरेट कर सकते हैं। ये बिना चीनी वाली तीन जो है वो बिना चीनी वाली है। तो होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अब जो नेक्स्ट रेसिपी है वो बुंदिया की है, मतलब ये चाशनी वाली ही है बट थोड़ी सी सूखी वाली है। तो यहाँ पे मैं बेसन ले रही हूँ, मतलब बहुत ध्यान से देखिएगा, ये थोड़ी सी ट्रिक्स होती है। और इसमें मैं पानी डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। पानी जो है वो थोड़ा-थोड़ा मिक्स करना होता है, बहुत ज़्यादा एक बार में मिक्स नहीं कीजिए, और काफ़ी अच्छे से इसको बैटर को स्मूथ करना होता है, इसलिए मैं थोड़े-थोड़े पानी डाल रही हूँ। आप थोड़ी देर के बाद देखेंगे बेसन का जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाता है, मतलब लाइट येलो के जैसा हो जाता है और काफ़ी फ्लफ़ी भी दिखने लगता है। तो करीब दो तीन मिनट इसको इस तरह फेंटेंगे ना तो अच्छे से फ्लफ़ी जैसा आपको खुद ही पता चलने लगेगा कि बेसन जो है वो थोड़ा हल्का हो रहा है और कलर भी जो है वो लाइट येलो में आ रहा है। तो मैं थोड़ा-थोड़ा पनीर सॉरी पानी डालकर बैटर को रेडी कर ले रही हूँ, लगातार चलाते हुए। अब ये जो है परफेक्ट बैटर रेडी हो गई है। अब इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। बहुत लोग इसमें food कलर डालते हैं, बट आप हल्दी पाउडर डालेंगे उससे भी एकदम परफेक्ट कलर आती है। तो मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर ही डाल रही हूँ।
तो अब मैं इसको साइड करती हूँ और इसके लिए मैं चाशनी तैयार करती हूँ। चाशनी मैं यहाँ पे डेढ़ कप डाल रही हूँ। डेढ़ कप पानी, सॉरी, डेढ़ कप शुगर डालने के बाद मैं आधा कप पानी डाली थी और कट क्रश किया हुआ इलायची डाल रही हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरह गर्म करती हूँ, मतलब चीनी जो है वो पिघल जाए तब तक मैं इसको गर्म करूँगी। मतलब इसके चाशनी नहीं बनानी है कि एक तार वाली चाशनी ऐसी नहीं बनानी है, बस शुगर पिघल जाए और उसके बाद मैं दो मिनट इसे कुक कर लूँगी, जिससे कि थोड़ी सी शुगर जो है वो गाढ़ा हो जाए। तो ये देखिए चीनी पिघलने के बाद मैं इसे दो मिनट कुक कर ले रही हूँ और अभी जब इसे आप देखेंगे तो थोड़ा कलर भी चेंज हो जाएगा और इलायची की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप चाहे तो इसमें केसर भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर गैस ऑन करके मैं तेल गरम की थी। अब एक चम्मच तेल निकाल कर गरम तेल मैं बेसन वाले बैटर में डाल दे रही हूँ। चाशनी हमारी रेडी है और इसमें एक पिंच मैं baking सोडा भी डाल दे रही हूँ। baking सोडा डालने के बाद थोड़ा बस मिक्स कर दे रही हूँ। और यहाँ पे जो तेल तो मैं गरम करने के लिए रखी थी और मैं एक झंझरा ले रही हूँ, झंझरा से ही मैं बनाऊँगी। पहले मैं चेक कर ले रही हूँ तेल का टेम्परेचर और तेल का टेम्परेचर एकदम परफेक्ट था। अब मैं जो झंझरा के ऊपर बेसन डाल रही हूँ और देखिए अपने आप जो है ना वो गिर रहा है, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस ऐसे ही अपने आप गिरने लगेगा, वो बूंदी जो है वो गोल गोल आने लगेंगे। तो ये बूंदी जो है ना आप इसे बना के अलग से डब्बे में भी रख सकते हो। आप कभी रायता बनाते हो तो रायता भी यूज़ कर सकते हो और चाहे तो बूंदी की सब्ज़ी भी बना सकते हैं। मैं बहुत जल्दी उसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी बूंदी की सब्ज़ी। तो ये देखिए फ्लेम को मैं मीडियम रखी हूँ और थोड़ा जब कलर चेंज हो जाए, आप जब चलाओगे छोले झंझरे से तो आपको पता चल जाएगा कि वो थोड़ा लाइट वेट हो रहा है, तब आप इसे निकाल दीजिए। थोड़ी सी कलर चेंज हो जाए, बस करीब दो चार पाँच मिनट इसे डीप फ्राई करना पड़ता है। और मैं अब इसे छान ले रही हूँ क्योंकि परफेक्ट ये रेडी हो गया है बूंदिया। और इसे मैं एक छलनी में निकाल ले रही हूँ ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। अब चाशनी यहाँ पर मेरी रेडी है और बूंदी भी रेडी है, बस दोनों को मैं मिक्स कर ले रही हूँ और अच्छी तरह मैं इसे चला लेती हूँ। तो इसे चल मिक्स करने के बाद करीब दो तीन घंटा आराम से इसे छोड़ दीजिए, क्योंकि चाशनी जो है ना बूंदी को, मतलब बूंदिया जो है वो शुगर सिरप को पूरा सोक करेगा, तो काफ़ी टाइम लगता है। तो आप जितना टाइम इसे छोड़ेंगे, अगर आपको कल चाहिए तो एक रात पहले बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है और बहुत अच्छे से ये शुगर जो है बेसन में घुल जाता है। तो ये देखिए हमारी तो बूंदिया रेडी हो गई। और आप ज़रूर मुझे मैसेज कीजिए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी और आपने कैसे बनाया। और यहाँ पे मैं कुछ ड्राई फ्रूट से भी डेकोरेट कर रही हूँ और ड्राई रोज़ पेटल्स है वो भी मैं डेकोरेट कर रही हूँ क्योंकि मैं ये भोग लगाने के लिए बना रही हूँ। तो होप आपको ये भी पसंद आई होगी। अब मेरी जो नेक्स्ट रेसिपी है वो वर्ल्ड फेमस rasgulla की है।
ये इसकी रेसिपी मैं बहुत ऑलरेडी बहुत शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन अभी मैं दिवाली पर्पज़ से बना रही थी कि एक ही वीडियो में पाँच छः तरह की मिठाई बन जाए। तो बस इसके लिए भी मैं छेना प्रिपेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए मैं दूध गर्म कर रही हूँ। दूध जब बॉईल होने लगे, ऊपर आने लगे, उस टाइम पे मैं गैस ऑफ़ कर देती हूँ। और वापस से मैं इसमें छेना बनाने के लिए विनेगर डाल रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर लेमन जूस, नींबू का रस ले सकते हैं। मैं यहाँ पे दो चम्मच विनेगर ले रही हूँ और हल्के हाथ से मिक्स कर ले रही हूँ। गैस को मैं अभी ऑफ़ रखी हूँ और करीब दो चार पाँच मिनट में इसे छोड़ देती हूँ। अगर ये नहीं होता है तो बस दस सेकेंड के लिए मैं गैस को फिर से ऑन की हूँ और ऑफ़ कर दी हूँ। और अब देखिए छेना अलग हो गया, पानी अलग हो गया। तो अब इसे भी मैं छान लेती हूँ। तो कपड़ा रखी हूँ, कॉटन का क्लॉथ रखी हूँ और उसके ऊपर जो छेना मैं प्रिपेयर की हूँ वो भी रख लेती हूँ। छेना अलग और पानी अलग। तो आप पानी को रीयूज़ कर सकते हैं बहुत से काम में, लाइक आप आटा गूंदने के लिए भी रख सकते हैं, काफ़ी हेल्दी होती है। और इसे मैं नॉर्मल पानी से अच्छी तरह धो लेती हूँ ताकि विनेगर का खट्टापन जो है, टेस्ट जो है वो निकल जाए, नहीं तो मिठाई जो है वो एक या दो दिन में ही ख़राब होने लगती है। तो इसलिए इसको साफ़ पानी से धोना बहुत ज़रूरी, करीब तीन चार बार धोइए और एक घंटे के लिए इसे टांग कर रख दीजिए ताकि जो एक्सेस वाटर है वो निकल जाए। एक घंटे के बाद छेना जो है वो देखिए, अब देखिए कैसा है, पूरे अच्छे से ये बन गया, लड्डू बन गया लाइक पनीर के जैसा। अब वापस से मैं छेना को अच्छे से तोड़ के इसे मैं मसल मसल के हाथ के तलवे से अच्छी तरह मसलूँगी। करीब सात से दस मिनट में इसे अच्छी तरह मसल रही हूँ। आपको ऐसा फील होगा कि हाथ में ऑयल ऑयल जैसा आ रहा है। तो और देखिए सारे दाना को मैं क्रैक कर चुकी हूँ और हाथ में भी आपको लगेगा कि ऑयल ऑयल आ रहा है। अब मैं इसे अच्छी तरह बांध लेती हूँ। पहले तो रफली मैं इसे बॉल बना रही हूँ। अभी ये अच्छे से नहीं हुआ, बस रफली मैं एक बार एक राउंड इसे बॉल बना रही हूँ ताकि सारे क्रैक्स कवर हो जाए। और दोबारा से मैं दोनों हाथ से, हल्के हाथ से इसे मैं बॉल बनाऊंगी। तो बॉल जो बनाना है वो भी एक ट्रिक है। इसमें मैं दोनों हाथों से दबा के अच्छी तरह बॉल को प्रिपेयर करूँगी करूँगी ताकि क्रैक जो है, एक भी क्रैक नहीं आना हो, तभी ये अच्छा बनता है। और हाथ के तलवे से मैं हल्के हाथ से इसे बॉल बना रही हूँ। तो करीब यहाँ पे मैंने सारे छेना बॉल जो है तैयार हो गया है और हाथ में भी काफ़ी ऑयल ऑयल लग रहा है। मैं वही दिखा रही हूँ कि छेना बहुत अच्छे से मिक्स हुई है। अब यहाँ पे मैं शुगर सिरप मतलब चाशनी रेडी कर रही हूँ। तो एक कप चीनी और पानी डाल दी हूँ और इसे मैं गर्म कर रही हूँ। जब तक कि चीनी पिघल ना जाए तब तक, पिघल जाने के बाद मैं इसमें chena balls डालूँगी। मतलब चीनी पिघल गई है और अब मैं इसे ढक कर करीब पाँच मिनट के लिए मीडियम हीट पे करूँगी। तो उससे क्या chena balls जो है वो डबल हो जाएगा। उसके बाद मैं इसे थोड़ा पलट कर पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट के बाद दस मिनट के लिए फिर से मैं कुक करूँगी और ढक्कन को मैं थोड़ा खुला रखूँगी और गैस का फ्लेम भी मीडियम रखूँगी, पूरी तरह कवर नहीं कर रही हूँ। और वापस से मैं इस छेना बॉल को कुक कर रही हूँ। तो ये देखिए बॉल बहुत अच्छा से हो गया। ध्यान रखिए इसे ओवर कुक नहीं कीजिएगा, नहीं तो छेना मतलब rasgulla जो है वो स्पॉन्जी नहीं बनती है। ढक्कन को थोड़ा खुला करके ही बॉईल करना है, ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। ओवर मतलब कुल मिला के इसमें पंद्रह से बीस मिनट ही इसको cooking टाइम देना होता है। अब इसे अच्छी तरह जब ये ठंडा हो जाए तब आप देखिए कितना ये स्पॉन्जी बना है। तो इसमें बस यही है कि इसको बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना होता है, करीब 10 से 15 मिनट सफिशिएंट है इसकी cooking टाइम। होप आपको यह रेसिपी भी पसंद आई होगी। तो अब एंजॉय कीजिए फेस्टिवल। और मेरी नेक्स्ट रेसिपी जो है वो भी काफ़ी हेल्दी और सॉरी हेल्दी तो नहीं है, मिठाई बोल रही हूँ तो हेल्दी बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये तो gulab jamun है। पर हाँ हेल्दी इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये घर का बना हुआ है तो कोई भी इसमें आर्टिफिशियल चीज़ या प्रिजर्वेटिव चीज़ नहीं डाल रही हूँ, तो एक तरह से इसको हेल्दी बोल सकते हैं। अगर हाँ आपको मिठा आप मिठाई खाना पसंद करते हैं तो ज़रूर घर पे ही बनाइए, बहुत अच्छी बनती है, मतलब बाज़ार से भी बहुत अच्छी और बहुत कम पैसे में और मेहनत बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन आप परिवार के लिए बनाना हो तो मेहनत भी चलता है। तो जो ये रेसिपी है वो gulab jamun की है, इसे भी आप एक दिन पहले बनाकर आराम से पाँच छः दिन इसे खा सकते हैं, फ्रिज में रखिए और एंजॉय कीजिए त्यौहार, तो ज़रूरी नहीं। और ये देखिए कितना सॉफ्ट, कितना अंदर से भी टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया है। और मेरे घर में तो ये वाली मिठाई सबको बहुत पसंद है, मैं रेगुलरली बनाती हूँ। तो चलिए पहले मैं इसके लिए शुगर सिरप तैयार कर रही हूँ। तो एज यूजुअल मैं चीनी डाल रही हूँ और इसमें मैं पानी भी डाल देती हूँ। सारा मेज़रमेंट मैं लिख ही रही हूँ। और साथ ही यहाँ पे मैं इलायची, कुटा हुआ इलायची डाल देती हूँ और इसे मैं गर्म कर लेती हूँ। चीनी को पिघालती हूँ पहले तो। तो ये देखिए शुगर जो है वो मेल्ट होना शुरू हो गया, ऑलमोस्ट मेल्ट ही हो गया है। और मैं इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक कर लेती हूँ, मतलब एक तार वाली चाशनी नहीं बनानी होती है। तो यहाँ पे शुगर सिरप जो है वो रेडी हो रही है, बहुत अच्छे से कलर चेंज हो गया है। बस हाथ में थोड़ा आप लगाओगे तो आपको लगेगा कि ऑयल ऑयल के जैसा हो रहा है, तभी आप इसे गैस को ऑफ कर सकते हैं। चाशनी जैसे एक तार की चाशनी नहीं बनानी होती है। तो यहाँ पे शुगर सिरप तो रेडी हो गई और मैं गैस ऑफ कर दे रही हूँ। अब जो gulab jamun का बॉल है वो तैयार करूँगी। तो यहाँ पे मैं मैदा ले रही हूँ, साथ ही यहाँ पे मैं मिल्क पाउडर ले रही हूँ। तो आप मैदा की जगह आटा भी ले सकते हैं। मैं आटा वाली gulab jamun की रेसिपी भी शेयर कर चुकी हूँ मेरे चैनल पे। साथ ही यहाँ पे मैं मिल्क पाउडर डालने के बाद इसमें थोड़ा मैं baking सोडा डाल रही हूँ और अब इसमें मैं घी डाल देती हूँ।
घी भी घर का बना हुआ है, मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ घी की भी रेसिपी, आप देख सकते हैं। और अच्छी तरह मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ, मतलब क्रम क्रम्बल कोल्ड जो होता है ना, थोड़ा वैसा आना चाहिए, जिससे कि आप अगर मुट्ठी बनाओगे तो लगेगा कि ये बॉल बन रहा है। अब यहाँ पे मैं दूध ले रही हूँ, थोड़ा थोड़ा दूध को डालूँगी और एक डो के जैसा तैयार करूँगी। तो यहाँ पे एक बार में दूध नहीं डालिएगा, मतलब एक एक चम्मच एक एक चम्मच मैं इसमें दूध डाल रही हूँ ताकि डो को मैं रेडी कर सकूँ। तो ये देखिए डो जो है अब बहुत अच्छे से रेडी होने वाला है, मतलब बहुत अच्छे से, मतलब इसके पूड़ी के जैसा नहीं गूंदना होता, बहुत हल्के हाथ है, बहुत जल्दी ये रेडी हो जाती है डो। तो ये देखिए रेडी हो गया है अच्छे से और इसे मैं बस एक बार रख देती हूँ, ऊपर से ढक देती हूँ, थोड़ा पाँच मिनट के लिए ढक देती हूँ। पाँच मिनट के बाद आटा को मैं वापस से बराबर पोर्शन में बांट लेती हूँ, मतलब कितना बड़ा मुझे gulab jamun चाहिए मैं उतना बड़ा इसे रफली पहले तो मैं डिवाइड कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे रफली बॉल मैंने डिवाइड कर लिया है, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, बस आप वैसे ही कीजिए। और ये भी कोशिश कीजिएगा कि एक भी क्रैक ना हो, बॉल एकदम चिकना बनना चाहिए। और बहुत ज़्यादा नहीं बनाइएगा क्योंकि जब आप इसे डीप फ्राई करेंगे तो ये ऑलमोस्ट डबल हो जाती है, तो इसलिए इसे ज़्यादा बड़ा बॉल नहीं बनाइएगा। आप चाहे तो ओवल शेप भी बना सकते हो, सर्कल शेप भी बना सकते हो, ये आपकी चॉइस है आ, कौन सा शेप में चाहिए। तो मैं कुछ जो है ओवल शेप भी बना रही हूँ और कुछ जो है सर्कल भी बना रही हूँ। तो यहाँ पे सारे gulab jamun के जो बॉल है वो रेडी हो गए। ऑयल भी गर्म है, मैं बस एक बार चेक कर ले रही हूँ टेम्परेचर। तो ये देखिए परफेक्ट ऑयल जो है, क्योंकि मैं थोड़ा सा जब डाली तो वो ऊपर आ गया है, बस उतना ही। बहुत हाई फ्लेम पे इसको नहीं रखना है, लो मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है, तभी ये बड़े मतलब जो डबल साइज़ में ये हो जाएगा। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं रखिएगा, कभी लो कभी मीडियम फ्लेम पे ही रखिएगा, तभी gulab jamun जो है अच्छे से कुक होती है। तो लो मीडियम फ्लेम पे मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ और आप देखिएगा तो थोड़ी देर के बाद ये जो है कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा। और बीच बीच में मतलब आप लगातार चलाते भी रहिएगा ताकि सभी तरफ जो है ना कलर अच्छे से आ जाएगी। तो इसको लगातार हिलाते हुए ही आपको फ्राई करना। आप ध्यान दे रहे होंगे कि जो gulab jamun है वो ऑलमोस्ट डबल हो रहा है। मैं दूसरा साइज़ डाली थी, अभी ये फ्राई होने के बाद थोड़ा डबल साइज़ हो रहा है। और कलर जो है वो मैं जब तक ओरिजिनल जो gulab jamun का कलर हो तब तक मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो अभी भी निकाल सकते हैं, लेकिन हाँ gulab jamun का एक्चुअल कलर थोड़ा सा डार्क होता है तो मैं डार्क कर रही हूँ।
तो यहाँ पे धीरे धीरे ये कुक भी हो रहा है, अंदर से भी ये कुक हो रहा है, इसलिए हाई फ्लेम पे नहीं रखिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे कलर चेंज होता गया और परफेक्ट कलर आ चुका है gulab jamun का। तो मैं अब यहाँ पर कुछ सेकंड के लिए और रखूँगी। आपको फ्लेम पता चल रहा होगा, तेल का टेम्परेचर पता चल ही रहा होगा कि ये मैं बहुत हाई नहीं रखी हूँ। तो ये देखिए परफेक्ट gulab jamun का कलर आ गया है और इसे मैं जो चाशनी तैयार की थी तो यहाँ पे चाशनी भी है वो थोड़ा वो गर्म है और gulab jamun भी गर्म है, तभी मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर चाशनी ठंडे हो जाती है तो आप उसे एक मिनट मतलब कुछ सेकंड के लिए गर्म कर लीजिए, ताकि गरम चाशनी और gulab jamun भी गर्म रहेगा तो बहुत अच्छे से रस जो है अंदर तक चली जाएगी और gulab jamun जो है काफ़ी सॉफ्ट होगा। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि gulab jamun भी गरम गरम हो और चाशनी भी गर्म हो, तभी आप दोनों इसको डिप कर दीजिए और करीब आधा घंटा एक घंटा आप छोड़ दीजिए, तब ये बहुत अच्छे से रस जो है अंदर तक चली जाती है और काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। तो ये दूसरा बैच भी मेरा gulab jamun जो है रेडी हो गया और मैं उसे भी रस में डाल दे रही हूँ। और मुझे बनाते बनाते ही मुंह में पानी आ रहे थे, मेरे बच्चे तो परेशान हो रहे थे कि मुझे दे दो मुझे दे दो, पर मैं बोल रही थी कि नहीं थोड़ा रुक जाओ क्योंकि अभी गर्मा गर्म खाओगे तो मीठा बिल्कुल भी नहीं लगेगा क्योंकि चाशनी अंदर तक नहीं जाती। इनकेस आपको लगता है कि चाशनी अभी भी अंदर नहीं गई है तो बस आप थोड़ा सा गैस ऑन कर दो कुछ सेकंड के लिए, पंद्रह बीस सेकंड के लिए, और फिर छोड़ दो। तो ये देखिए मैं करीब एक दो घंटा करीब छोड़ दी हूँ, दो घंटा करीब। तो अब gulab jamun की जो हालत है वो आप देख सकते हैं, कितना सॉफ्ट, कितना मुलायम और अंदर तक रस जो है जा चुकी है और काफ़ी सॉफ्ट बन रहा है। यहाँ पे दिवाली के पहले ही पटाखे जलाने शुरू हो गए हैं काफ़ी। अभी जो नेक्स्ट है वो मलाई लड्डू है। मलाई लड्डू की रेसिपी ये भी काफ़ी हेल्दी वर्जन बोल सकते हैं क्योंकि इसमें मैं कम चीनी डालूंगी और घर की बनी हुई है। तो एज़ यूजुअल मैं यहाँ पे भी दूध की मतलब ऑलमोस्ट सारी जो है मैं दूध से ही बना रही हूँ, दो तीन इंग्रेडिएंट्स ही चाहिए होती है। तो यहाँ पे भी मैं छेना प्रिपेयर कर रही हूँ, सेम छेना जैसे मैंने शुरू के वीडियो में दो तीन मिठाइयों में छेना बनाया, बस वैसे ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। और अकॉर्डिंग दूध की क्वांटिटी छेना सॉरी विनेगर की मात्रा कम और ज़्यादा हो रही है। बस मेन यहाँ पे है कि मैं भी यहाँ मैं यहाँ पे छेना ही प्रिपेयर कर रही हूँ, बस हल्के हाथ से कर ले रही हूँ। और जितनी भी मिठाइयाँ हैं इसे आप आराम से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और आप गिफ्ट पर्पज़ से गिफ्ट बॉक्स भी बना सकते हो। आप बहुत लोग आप चाहे तो ऑर्डर भी ले सकते हो, बहुत टेस्टी बनती है। और चीनी की मात्रा आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो क्योंकि छेना जो है अगर कम मीठा भी हो तो भी टेस्टी लगती है। तो इसलिए मैं सारी मिठाई जो है हेल्थ के हिसाब से सोच के ही बना रही हूँ कि छेना कम से कम कुछ तो हेल्दी है और इसमें घी वगैरह या कोई भी ऑयल वगैरह मैं नहीं डाल रही हूँ। तो यहाँ पर छेना तो रेडी हो गया है और इसे भी मैं कॉटन के क्लॉथ में छान लेती हूँ।
और छेना को अलग कर लेती हूँ और इसे भी ठंडे पानी से मैं धो लेती हूँ ताकि विनेगर का जो टेस्ट है वो निकल जाए। मसल मसल के अच्छे से उसका पानी निकाल लेती हूँ। और करीब आधा घंटा मैं आधा घंटा बीस मिनट इसे मैं ऐसे छोड़ देती हूँ ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है उसके निकल जाए। और अब मैं एक फ्राई पैन में जो छेना को रेडी की थी वो मैं इसमें डाल दे रही हूँ। उसे तोड़ दे रही हूँ, अच्छी तरह उसे तोड़ना है। तोड़ लेने के बाद मैं इसमें अच्छे से तोड़ लीजिए। और मैं पहले कप से भी नाप के बता दे रही हूँ। तो यहाँ पे जो छेना मैंने प्रिपेयर किया करीब एक कप है, ताकि अंदाज़ा पता चल जाए कि कितना दूध डालना है, कितना क्या। और यहाँ पे मैं उसी कप से मिल्क पाउडर डाल रही हूँ आधा, और उसी कप के नाप से मैं दूध भी डाल रही हूँ। गैस ऑन कर दी हूँ और इसे लगातार तीन चार मिनट तक मैं चलाऊँगी और अच्छी तरह मसल मसल के चलाऊँगी ताकि छेना जो है अच्छे से घुल जाए, एक भी गांठ ना रहे। और लगातार चलाते भी रहेंगे, इसे ज़्यादा कुक नहीं करना होता, तीन से चार मिनट तक कुक कीजिए। अब ये देखिए कितना अच्छा से कुक हो गया, खुशबू बहुत अच्छी से आ रही है और धीरे धीरे ये थिक भी होता जा रहा है, मतलब गाढ़ा हो रहा है, क्योंकि मैं गैस ऑन रखी हूँ, लो फ्लेम पे ही रखना, ज़्यादा नहीं रखना। और प्रेफर कीजिएगा कि नॉन स्टिक फ्राई पैन ही लीजिए, क्योंकि उसमें चिपकेगा नहीं। स्टील का आप लोगे तो उसमें थोड़ी चिपकती, तो इसलिए फ्राई पैन का ही, फ्राई पैन मतलब सॉरी नॉन स्टिक वाली फ्राई पैन ही यूज़ कीजिए। अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। चीनी जो है टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम और ज़्यादा कर सकते हैं। मैं सेम कप्स के ही मेजरमेंट से चीनी भी डाल रही हूँ, तो आप कम भी डालेंगे तो भी बहुत टेस्टी लगती है, क्योंकि मिल्क पाउडर में भी चीनी थोड़ी सी होती है और छेना भी अगर आप प्लेन भी खाओगे तो थोड़ा अच्छे टेस्ट आते हैं, तो इसलिए चीनी आप कम भी डाल सकते हो यहाँ पे। और कुटा हुआ इलायची डाल रही हूँ, आप चाहे तो केसर भी डाल सकते हो और पिस्ता वगैरह भी डाल सकते हो, अपने चॉइस से कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप डाल सकते हो। अब मैं अभी भी गैस को ऑन रखी हूँ और लगातार चलाते हुए जा रही हूँ। तो छेना जो है आप देखिए कितना अच्छा से घुल गया है और दूध भी ऑलमोस्ट सूख गया है। मैं अब गैस ऑफ कर दे रही हूँ और इसे भी ठंडा कर रही हूँ। ठंडा करने के लिए आप चाहे तो फ्रिज में भी रख सकते हैं ताकि तुरंत वो ठंडा हो जाए। अब यह जब ठंडा हो गया है तो मैं इसे इससे प्रिपेयर करती हूँ लड्डू। तो ये ठंडा होने के बाद हाथ में थोड़ा सा मैं घी लगा ले रही हूँ ताकि हाथ में चिपके नहीं और जो भी शेप मुझे चाहिए वो मैं इसे प्रिपेयर कर सकूँ। तो ये बहुत अच्छे से लड्डू तैयार हो जाती है।
तो यहाँ पे मैं प्लेट में रखती जा रही हूँ एक एक लड्डू रेडी होने के बाद। तो यहाँ सारे लड्डू प्रिपेयर हो गए हैं। अब इसको मैं डेकोरेशन करती हूँ। फेस्टिवल है, फेस्टिवल बिना डेकोरेशन के बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो मेरे पास ड्राई रोज़ पेटल्स, ड्राई नहीं फ्रेश है, मैं उसके ऊपर ही रख दे रही हूँ। और ये काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी टेस्टी भी बनी थी, सब लोगों को मैंने खिलाया था तो सबको बहुत पसंद आई। अब मेरी जो नेक्स्ट रेसिपी है वो भी हेल्दी है, क्योंकि ये भी वर्ल्ड फेमस है, मतलब वेस्ट बंगाल फेमस है। आपको पता होगा sondesh, मतलब स्टीम sondesh है, जिसे मैं गुड़ से बनाऊंगी और ये भी काफ़ी टेस्टी होती है। इसे आप स्टोर कर सकते हो और बहुत बनाना भी बहुत आसान है। अच्छा मतलब झटपट ये बनने वाली सारी भी रेसिपी आपने देखा होगा कि बस 10 से 15 मिनट में रेडी हो जाती, क्योंकि दिवाली में काम भी बहुत होता है, तो भाई काम के साथ मिठाइयाँ भी बनानी होती, तो झटपट बनने वाली मिठाई की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे भी मैं छेना ही प्रिपेयर कर रही हूँ। तो यहाँ भी छेना दूध गर्म कर लेने के बाद गैस ऑफ कर रही हूँ और छे सॉरी विनेगर डाल रही हूँ और जब दो चम्मच डालूँगी और दो तीन मिनट के लिए छोड़ देती हूँ ताकि छेना अलग हो जाए और छेना का पानी जो है अलग हो जाए। इन केस नहीं होता है तो बस दो सेकंड के लिए मैं गैस ऑन करूँगी, फिर ऑफ़ कर दूँगी। उससे क्या छेना तुरंत प्रिपेयर हो जाती है। और इसे भी मैं कॉटन क्लॉथ में छान लेती हूँ। छान लेने के बाद इसे ठंडे पानी से मैं धो लूँगी। अच्छे से धोइएगा, तीन चार बार धोइएगा। आप बेटर है नल के नीचे भी आप रख के अच्छे से मसल मसल के धो लीजिए ताकि विनेगर का टेस्ट निकल जाए, नहीं तो मिठाइयाँ बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं अगर विनेगर का टेस्ट नहीं निकलेगा तो। और इसे अच्छी तरह निचोड़ लेती हूँ मैं और इसे टाइट करके मैं एक घंटे के लिए छोड़ देती हूँ ताकि उसके जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। अब एक घंटे के बाद छेना को वापस से मैं अच्छी तरह मसल लेती हूँ, तोड़ लेती हूँ और बहुत अच्छे से इसे मसलना होता है। तो हाथ के तलवे से मैं इसे मसल रही हूँ ताकि छेना जो है अच्छी तरह मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैं जितनी भी और यहाँ पे मैं गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ। तो गुड़ बस मैं दो चम्मच ही डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ और काफ़ी टेस्टी बनती है। आप इसके जगह चीनी ले सकते हैं, यस ले सकते हैं, बट मैं गुड़ डाल रही हूँ क्योंकि गुड़ वाली sondesh बहुत टेस्टी होती है। और यहाँ पे वापस से मैं गुड़ के साथ इसे मिक्स कर रही हूँ। तो आप ये देखिए कलर जो है वो चेंज हो गया, इससे पता चल रहा है कि गुड़ बहुत अच्छे से मिक्स हो गई। मैं गुड़ का पाउडर डाली हूँ और कलर भी देखिए कितना चेंज हो गया और अच्छी तरह ये छेना भी मिक्स हो गया है। अब मैं इसे भी कोई भी आप शेप दे सकते हो, हार्ट शेप दे सकते हो, पान का शेप दे सकते हो, गोल शेप दे सकते हो, ये अप टू your choice है, आप कोई भी शेप दे सकते हो। बस मैं एक छलनी में इसे रखते जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं कुछ दिए का भी शेप बना रही हूँ और आपको जो पसंद है वो शेप बना सकते हो। आप चाहे तो गोल गोल लड्डू जैसा भी बना सकते हो। यहाँ पे दिए का शेप मैं दी हूँ और छलनी के ऊपर सारा मैं रख रही। थोड़ा आप गैप रखिएगा, सटा सटा के नहीं रखिएगा। मैं क्या गलती कर दी कि मैंने सटा के रख दिया और बाद में वो थोड़ा फैल गया। पानी गर्म कर, बॉयल पानी के ऊपर रख के मैं इसे ढक दे रही हूँ और 10-15 मिनट के लिए इसे छोड़ देती हूँ। तो ये देखिए, इसीलिए मैं बोल रही थी कि थोड़ा सा गैप रखिएगा, मैं थोड़ी सी नज़दीक नज़दीक रख दी। अब ये जब ठंडा हो जाए तब आप इसे निकालिए, गर्मा गर्म इसे बिल्कुल भी ना छुएं। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद ये अच्छे से सेट हो गया है और मैं इसे एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। तो बिना डेकोरेशन तो ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है, तो इसको डेकोरेशन करना भी बहुत ज़रूरी है। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट से, सिल्वर फॉइल से, गोल्डन फॉइल से, आपके पास जो भी डेकोरेशन किए उससे कीजिए। मैं तो ड्राई रोज़ पेटल्स अभी ले रही हूँ, उससे ही कर ले रही हूँ और काफ़ी अच्छी दिख रही है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आया था। तो होप आपको सारी मिठाइयाँ बहुत पसंद आई होगी। और मैं पहला मिठाई तो अपनी बेटी को, स्नेहल को खिला रही हूँ, उसे बहुत पसंद आया। Happy Diwali, thanks for watching.